सफ़ेद दाग जो आपको यूजुअली अपने आसपास किसी न किसी व्यक्ति में देखने को मिल जाते हैं, तो इस बीमारी को vitiligo और leucoderma कहते हैं। अब ये vitiligo और leucoderma क्या है, तो आज इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूं। नमस्कार, भारत होम्योपैथी के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे vitiligo के बारे में और साथ ही ये जानेंगे कि vitiligo क्यों होता है और इसके पीछे क्या कारण है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं vitiligo की शुरुआत क्या होती है। तो vitiligo एक स्किन डिसऑर्डर डिजीज है। इसकी शुरुआत आपके हाथों, पैरों और मुंह पर दिखाई देती है। जब आपके हाथ, पैर या मुंह पर छोटे-छोटे सफ़ेद दाग दिखने लगते हैं तो ये vitiligo की शुरुआत हो सकती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये आपके हाथ, पैर और मुंह तक ही सीमित रह जाती है। Vitiligo की बीमारी एक ऐसी बीमारी है जो आपके पूरे शरीर में कहीं भी हो सकती है। डिपेंड करता है आपकी मेलेनोसाइट सेल्स के ऊपर कि ये डैमेज कहाँ हो रहा है। अब सवाल ये उठता है कि ये बीमारी क्या है, तो इस बीमारी को हम ऑटो इम्यून डिसऑर्डर डिजीज़ बोलते हैं। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर डिजीज़ से मेरा मतलब ये है कि जब आपका इम्यून सिस्टम ही आपके शरीर को नुकसान पहुंचाने लग जाता है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था ये स्किन डिसऑर्डर डिजीज़ है, तो स्किन से रिलेटेड डिजीज़ है। अब स्किन से रिलेटेड डिजीज़ है तो जो आपका इम्यून सिस्टम है वो आपके स्किन के सेल्स को ही डैमेज कर रहा होता है। इस वक्त इस वक्त आपका इम्यून सिस्टम मेलेनोसाइट सेल्स को डैमेज कर रहा होता है। जो मेलेनोसाइट सेल्स हैं ये आपके शरीर में जो आपकी स्किन का कलर होता है उसको फॉर्म करते हैं, और जब आपके मेलेनोसाइट सेल्स डैमेज होना शुरू कर देते हैं या इनकी फॉर्मेशन कम हो जाती है तो इस वजह से आपके शरीर में जहां भी इनकी फॉर्मेशन कम होती है वहां आपको सफेद दाग देखने को मिलते हैं, क्योंकि आपके शरीर में उन सेल्स का फॉर्मेशन ही नहीं हो रहा जिसकी वजह से आपकी स्किन में कलर आता है, और इसी वजह से आपको सफेद दाग देखने को मिलते हैं। अब बात कर लेते हैं वर्ल्ड में vitiligo के पेशेंट्स आपको कितने देखने को मिलते हैं। तो वर्ल्ड में vitiligo के पेशेंट्स लगभग एक परसेंट से दो परसेंट तक आपको वर्ल्ड में vitiligo के पेशेंट देखने को मिलेंगे। और वहीं भारत की बात करें तो भारत में टू परसेंट से फोर परसेंट तक पेशेंट्स ऐसे हैं जो vitiligo की प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। Vitiligo के रेशियो की बात करें मेल और फीमेल के रेशियो की, तो इसका कोई भी एज सच रेशियो नहीं है। ये मेल और फीमेल में दोनों में बराबर हो सकता है। ऐसा नहीं है कि मेल में ये ज़्यादा होगा या फीमेल में ज़्यादा होगा। ये बीमारी दोनों ही मेल और फीमेल में बराबर तरीके से हो सकती है। वहीं vitiligo क्या है आपको ये तो समझ आ गया, लेकिन इसको डायग्नोस करना भी उतना ही जरूरी होता है। कई बार क्या होता है, सफ़ेद दाग आपके एलर्जी हो सकते हैं, ऑटोप्सी हो सकते हैं, कुछ इन्फेक्शन हो सकते हैं, या किसी और कारण की वजह से भी आपको सफ़ेद दाग देखने को मिल सकते हैं, और पेशेंट इसको vitiligo की प्रॉब्लम समझ लेते हैं और अपना treatment गलत शुरू करवा लेते हैं, और जब वो अपना treatment गलत करते हैं तो उनको उससे रिलीफ नहीं मिलता। तो कई केसेस में ऐसा भी देखा जाता है, तो इसलिए अपनी डिजीज़ को सही से डायग्नोस करें। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं जिससे आपको थोड़ा और आराम से समझ आएगा, आसानी से समझ आएगा। आपने देखा होगा, बचपन से आपने कई बार सुना भी होगा कि लोग बोलते हैं मछली के साथ दूध पीने से सफ़ेद दाग की प्रॉब्लम बन सकती है और ये सफ़ेद दाग की प्रॉब्लम आपको vitiligo की प्रॉब्लम समझ आती है, लेकिन ऐसा नहीं होता। हो सकता है उस स्पेसिफिक पर्सन को इससे कुछ एलर्जी हुई हो और जिसकी वजह से उसको इस प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। तो ऐसा नहीं है कि मछली के साथ दूध पीने से आपको सफ़ेद दाग की प्रॉब्लम हो सकती है, vitiligo की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे में vitiligo को डायग्नोस करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर इस बीमारी का इलाज सही समय पर शुरू किया जाता है तो इसका इलाज किया जा सकता है, इसे रोका जा सकता है, इसे मेंटेन किया जा सकता है। क्योंकि ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है तो इसका प्रॉपर treatment होना इतना आसान नहीं होता। अगर आप इसका इलाज शुरुआती टाइम पर ही करवाना शुरू करते हैं तो हो सकता है आपकी इस vitiligo की प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा लें। तो अगर आप vitiligo की प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आप भारत होम्योपैथी की डॉक्टर्स की टीम के साथ बात कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम उनके साथ शेयर कर सकते हैं और अपनी इस समस्या का एक सही सॉल्यूशन ले सकते हैं। तो आज की वीडियो में मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि vitiligo क्या है। और अगर आप ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियोज़ और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। साथ ही अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.